Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं ये एक बेबी जूती का पैटर्न लेके आई हूँ। जूती या बूटी जो भी आप बोलिए, बहुत ही इजी है बनाने में। बेबी वुल से बनाया है मैंने और ये मैंने बनाया है दस नंबर की सिलाई से। ये जो नाप है, ये नाप है मेरा six month to one year baby के लिए, जो छह महीने से एक साल तक के बच्चे होते हैं उनके हिसाब से ये नाप है। आपको और बड़ा बनाना है तो आप थोड़े फंदे और एक्स्ट्रा कर लीजिए तो आपके बन जाएँगे। ये बना है नीचे से और ऊपर यहाँ पे देखिए जाली पड़ी है, प्लस मैंने ये क्रोशिए से इसका डोरी बना के कंगूरा बना दिया है। तो इसको बनाना इजी है, तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। दस नंबर की सिलाई है मेरी, देखिए ये, और बेबी वुल है ये, फोर प्लाई ऊन जिसको हम बोलते हैं। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर में बना सकती हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम 51 फंदे डालेंगे, यानी कि इक्यावन फंदे। तो इस तरह से ऐसे सिंगल धागा हम लेंगे और टोटल 51 फंदे हम डाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये फंदे ढीले ढीले ही रखने हैं, टाइट नहीं करने हैं, क्योंकि ये सोल में रहेंगे नीचे और ये आसानी से सलाई पे देखिए इस तरह से खिसक रहे हैं, यानी कि ढीले ढीले फंदे ही आपको डालने हैं। टोटल 51 यानी कि इक्यावन फंदे। ये देखिए टोटल 51 फंदे हमने डाल लिए हैं। ये राइट साइड है और हम बिनाई जो स्टार्ट करेंगे वो रॉन्ग साइड से करेंगे। तो देखिए रॉन्ग साइड से सारे फंदे हम बीनेंगे उल्टे उल्टे। तो इस तरह से सारे फंदे उल्टे उल्टे बिन लेंगे। पहली सिलाई है हमारी और ये बिल्कुल नीचे से स्टार्ट होने वाला बूटी है या जूती, तो ये इस तरह से पहली सिलाई पूरा उल्टा उल्टा, पूरी सिलाई उल्टा उल्टा। ये देखिए इस तरीके से ये हमारी पहली सिलाई पूरा उल्टा उल्टा और लास्ट फंदा हम बीनेंगे ऐसे सीधा। अब दूसरी सिलाई भी उल्टा उल्टा ही बीनेंगे। टोटल नौ सिलाई हम बीनेंगे उल्टा उल्टा। नीचे का ये सोल बनाने के लिए, ये बनाने के लिए आपको दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बिनना होगा। तो देखिए राइट साइड पे हमारी एक दो तीन चार लाइनिंग आ जाएगी। तो ये अब हमारा राइट साइड आया है। यहाँ से अब पहला फंदा उतार लेंगे और पूरा उल्टा उल्टा इसी तरीके से हम बिन लेंगे। तो ये दूसरी सिलाई है। टोटल नौ सिलाइयां बनाने के बाद, यानी कि नाइन रो बनाएंगे, इसके बाद हमारा ये ऊपर का ये पोर्शन स्टार्ट होगा। देखिए इस तरीके से। तो सबसे पहले नीचे का ये सोल बना लेते हैं, टोटल नौ सिलाई।
ये देखिए, ये हमने एक, दो, तीन, चार राइट साइड की और एक, दो, तीन, चार, पाँच रॉन्ग साइड की लाइन, यानी कि टोटल नौ सिलाई बना के कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ से, यहाँ का ये देखिए, ये थोड़ा सा हमने सीधा बिना हुआ है। इसके बाद फिर बीच में हमारे फंदे ये घटेंगे तो सीधा, अब ये हमारा राइट साइड है तो यहाँ से अब हम अपने सारे फंदे सीधे सीधे बीनेंगे इस तरीके से। ये सिलाई पूरा सीधा सीधा। तो अब पहली सिलाई यहाँ से नौ सिलाई के बाद ये हमारी पहली सिलाई है, इसको हम सीधा बिन लेते हैं पूरा। देखिए इस तरीके से ये पूरा सीधा इस तरीके से, और रॉन्ग साइड से हम पूरा उल्टा उल्टा बीनेंगे। तो ये जो सिलाई हमारी पूरी इस तरीके से सीधी सीधी, और ये हमारा जो रॉन्ग साइड है, अब यहाँ से हम उल्टा उल्टा बीनेंगे पहला फंदा उतार के। तो ये हमारी दूसरी सिलाई है, टोटल छह सिलाई हम बनाएँगे इसी तरीके से। ये देखिए, ये दूसरी सिलाई है, टोटल छह सिलाई, सीधा उल्टा सीधा उल्टा। तो ये हमारा यहाँ पे ये बेस थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, ये ये बेस हमारा थोड़ा तैयार हो जाएगा, बूट है ये, तो इस तरह से थोड़ा सा सीधा आएगा। तो पहले छह सिलाई सीधा उल्टा बिन लेते हैं। दूसरी सिलाई ये मेरी है, टोटल छह सिलाई कंप्लीट करने के बाद सेंटर से फंदा घटेगा। ये देखिए यहाँ पे छह सिलाई हमारी पूरी हो चुकी है। अब हम बीच में फंदे घटाएँगे। ये देखिए इसको शेप देने के लिए ये ऐसे बीच में हम फंदे घटाएँगे। तो फंदे घटाने के लिए देखिए टोटल 51 फंदे हैं, तो इसमें हम हाफ हाफ करेंगे, बीच में तीन फंदे रखेंगे। तो सबसे पहले हम 24 फंदे सीधे बीनेंगे। तो ये देखिए पहला फंदा उतार के ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और ये चौबीस। देखिए ये हमने कर लिया। देखिए दो, यहाँ से अगर आप देखिए तो दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस। अब इधर से भी देखिए, दो, चार, छ, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस और चौबीस। ये तीन फंदे हमारे बीच में बचे, इन्हीं को हम घटाएँगे। तो देखिए, बहुत इजी तरीका है घटाने का। सबसे पहले ये एक और दो दो फंदे जो हमारे हैं, इसको ऐसे जैसे हम सीधे फंदे बिनते हैं इस तरफ़ को, ऐसे ये दोनों फंदे हम एक साथ उतार लेंगे सलाई पर से। इसको पलट दीजिए और इस वाले सलाई पे फिर से चढ़ा दीजिए। इससे ये हमारा बाद वाला फंदा पहले हो जाएगा तो बीच वाला जो फंदा है वो आगे आ जाएगा। तो ऐसे इसको चढ़ा देंगे इस सलाई पे। और अब ये तीसरा फंदा, इन तीनों फंदों को इस तरीके से हम लेके पीछे की तरफ़ सीधा ऐसे बिन देंगे इस तरीके से। देखिए, अब बाकी जो फंदे हैं इसको भी हम सीधा बिन लेंगे। सारे फंदे सीधे बिन लेंगे पूरे, जो 24 फंदे बचे हैं। ये देखिए, यहाँ पे बीच में एक फंदा घटा है, यहाँ पे बीच में दो फंदे दोनों तरफ़ से लेके एक हमने एक बार घटा लिया। और अब इधर से ये जो 24 फंदे हैं इसको हम उल्टे उल्टे बिन लेते हैं। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस और देखिए ये चौबीस। चौबीस फंदे हमने उल्टे उल्टे बिन लिए। और ये जो एक फंदा देखिए जो हमने घटाया था बीच में, यहाँ से तीन का एक किया था, इस एक फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे और फिर इधर के सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। बीच में एक फंदा हमने उतारा है, बाकी फंदे सारे उल्टे उल्टे बीने जाएँगे। ये देखिए, और अब राइट साइड से देखिए, पिछली बार हमने 24 फंदे बीने हैं, फिर बीच में हमने तीन का एक किया है। अब यहाँ तक देखिए हमारे 24 हैं, तो ये अब ये तीन का एक करेंगे हम, यानी कि 23 फंदे हम पहले सीधे बिनेंगे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस और ये तेईस। ये हमने बिन लिए।
अब देखिए, तीन फंदे बीच में सेंटर में जो हमारे ये हैं, बीच वाला फंदा है, इसको हमको पहले करना है। या तो आप दोनों फंदों को उतार के करिए, लेकिन सबसे इजी तरीका है कि देखिए जैसे हम सीधा बिनते हैं, इन दोनों फंदों को ऐसे लीजिए, दोनों को साथ में लीजिए, सलाई पर से उतार लीजिए और अब इस तरह से इसको हम इस सलाई पे वापस चढ़ा देंगे। तो जो बीच वाला फंदा है देखिए हमारा आगे आ गया। अब इन तीन फंदों को एक संग, दो ये और प्लस ये एक इधर का, ये तीन फंदे देखिए, ये तीन फंदे हैं, तीनों फंदों को हम एक साथ ऐसे सीधा बिन देंगे। एक बार और हमने फंदा घटा लिया। अब इधर से पूरा ये तेईस फंदा सीधा बिन लेंगे, उधर से उल्टा बिनेंगे, बीच का ये फंदा उतार के फिर से इधर का भी सारा उल्टा बिन देंगे। तो अब सारे फंदे इधर से सीधे बिन लेते हैं और उधर से तेईस फंदे उल्टे। ये देखिए इस तरीके से जी तेईस फंदे हमने उल्टे बिन लिए। और अब ये बीच का जो एक फंदा है जो हमने राइट साइड से तीन का एक किया है, उसको हम रॉन्ग साइड से उतार लेंगे और सारे फंदे इसी तरीके से उल्टे उल्टे हम बीनेंगे रॉन्ग साइड से। राइट साइड से बीच में हम तीन का एक करेंगे और ये हम करेंगे, देखिए ये आप देखिए एक दो तीन चार पांच छह सात बार। ये देखिए इस तरीके से यहां से यहां से हमने घटाना शुरू किया है। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको घटाएंगे। टोटल हमारे सिलाई पे 37 फंदे बचेंगे, तब तक हम इसको घटाएंगे। इस तरीके से देखिए अभी हमारे 24 24 थे, फिर 23 हुए। इस तरीके से जब हमारे सिलाई पे दोनों तरफ 18 18 और बीच में एक फंदा बचेगा तब हमारा ये घटना बंद हो जाएगा। तो इतने फंदे पहले मैं घटा लेती हूँ। ये देखिए ये मैंने टोटल फंदे घटा लिए हैं। यहाँ से आप काउंट करिए, ये वाला एक केबल जब पहली बार हम घटाते हैं तो वो आ जाता है। छह बार मैंने फंदे घटाए हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छह, और ये एक नीचे का भी केबल आ जाता है। तो इस तरह से आप अगर देखिएगा तो ये टोटल सात दिखेगा, लेकिन छह बार मैंने फंदे घटाए हैं। तो अब यहाँ पे जो टोटल फंदे हमारे हैं वो हैं थर्टी सेवन, एटीन इधर एटीन इधर, वन फंदे हमारे जो बीच के हैं उसको सारे फंदों को जब हम काउंट करेंगे तो हमारे टोटल थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस फंदे हैं। अब इसकी लंबाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है। ये जो पीछे से हमने फंदे उतारे थे तो सीधी तरफ ये देखिए इस तरह से केबल जैसी दिखती है, चोटी जैसी। तो अब हम इसको राइट साइड से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे।
ये हमारा राइट साइड है और जो हमारे टोटल सैतीस फंदे हैं, यानी कि थर्टी सेवन फंदे, इसको हम पूरा इस तरीके से सीधा सीधा बिन लेंगे। 51 फंदे से स्टार्ट किया था हमने। छह बार हमने दो दो फंदे करके घटाए हैं, यानी कि तीन का एक किया है तो वहाँ पे हमारे दो फंदे घट गए हैं। इस तरीके से हमने छह बार फंदे घटाए हैं। देखिए, ये इस तरह से करने से यहाँ पे भी ये केबल आ जाता है, क्योंकि हमने पीछे से फंदा उतारा है। टोटल ये हमारे सैतीस फंदे। तो ये राइट साइड से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे सारे फंदे, और रॉन्ग साइड से भी हम इसको उल्टा उल्टा बिन लेंगे। देखिए, इस तरीके से करके लास्ट वाला फंदा सीधा, और रॉन्ग साइड से भी पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बिन लेते हैं। ये देखिए, रॉन्ग साइड से भी पूरी सिलाई हमने उल्टा उल्टा बिन के कंप्लीट कर लिया। लास्ट फंदा ऐसे सीधा बिन देंगे, क्योंकि राइट साइड से एक बार फिर हमको उल्टा उल्टा बिनना है। तो ये देखिए, इस तरीके से एक लाइन आ गई यहाँ पे। अब ये जो डोरी मैंने डाली है, इसके लिए हम जाली बनाएँगे। तो यहाँ देखिए, सबसे पहले पहला फंदा हम उतार लेंगे, अगले फंदे को हम उल्टा बीनेंगे। इस तरीके से देखिए दो फंदे हो गए। अब ऊन है सिलाई पे इस तरीके से हम लपेट के यार्न ओवर करेंगे, यानी कि जाली बनाएँगे, और इसके बाद हम दो फंदे एक संग लेके ऐसे उल्टा बिन देंगे। ये यार्न ओवर करेंगे सिलाई पे और दो फंदे एक संग उल्टा बिन देंगे। एक बार हुआ, अब यार्न ओवर किया, उसके अगली बार हमने दो का एक किया, फिर से यार्न ओवर किया, फिर दो का एक करेंगे उल्टा, फिर से इसी तरीके से हम पूरी सिलाई करेंगे। देखिए, एक बार फंदा हमने सिलाई पे लपेटा, उसके बाद हमने दो का एक किया, फिर से सिलाई पे फंदा लपेटा, दो का एक किया। एक बार और देखिए इसी तरीके से यार्न ओवर दो का एक, यार्न ओवर दो का एक। तो ये हमारी जो है देखिए यहाँ पे ये जाली पड़ती जाएगी। फिर देखिए यार्न ओवर दो का एक, यार्न ओवर दो का एक, फिर से यार्न ओवर दो का एक, यार्न ओवर दो का एक। जाली यानी कि यार्न ओवर मतलब जाली हम बना रहे हैं इस तरीके से, और दो का एक। फिर से देखिए यार्न ओवर दो का एक, यार्न ओवर दो का एक, यार्न ओवर दो का एक।
यार्न ओवर। अब देखिए लास्ट टाइम हम करेंगे दो का एक और लास्ट वाला फंदा सीधा बिन देंगे। तो अब देखिए यहाँ पे यार्न ओवर करने के बाद ये दो फंदा आया। स्टार्टिंग में भी हमने एक फंदा उतारा था, एक उल्टा बीना था, तो दो हमारा स्टार्टिंग में है और लास्ट में देखिए यहाँ दो। तो इस तरीके से सारे फंदे घटने और बढ़ने के बाद जितने थे यानी कि थर्टी सेवन थे, थर्टी सेवन होने चाहिए। अब रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। अब यहाँ से देखिए इस तरीके से ये रॉन्ग साइड से अगर आप देखिए तो टोटल छह सलाई हम उल्टा उल्टा बीनेंगे दोनों तरफ से। तो ये हमारा रॉन्ग साइड है, यहाँ से हम उल्टा उल्टा बिन रहे हैं। फिर राइट साइड से भी हम बीनेंगे। तो ये सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं। जाली डाली है हमने राइट साइड से, रॉन्ग साइड से जो जाली है उसको भी और ये जो दो का एक किया है उसको भी, सारे फंदे हम इस तरीके से दो का एक दो का एक करते जाएँगे। ये देखिए इस तरह से, और लास्ट में फिर से ये सीधा। अब हम आ गए राइट साइड, यहाँ से भी हम उल्टा उल्टा बीनेंगे। अब देखिए जाली डालने के बाद ये एक दो तीन लाइनिंग हमको चाहिए। एक सिलाई हमने बना ली है, पाँच सिलाई हम बनाएँगे तो सात सिलाई टोटल एक्चुअली हमारा बनेगा। एक हमने बना लिया, देखिए ये दो तीन चार, फिर ये पाँच और ये छह, तो टोटल हमारी छह सिलाई हो जाएगी। सातवीं सिलाई में हम इसको बंद करेंगे। तो अब एक सिलाई हमने बना लिया है, बाकी तीन लाइनिंग और हमारी हो जाएगी, टोटल छह सिलाई। सातवीं सिलाई में हम इसको बंद करेंगे। तो इसी तरीके से उल्टा उल्टा दोनों तरफ से बिन लेते हैं। कुछ नहीं करना है, कहीं अब घटाना नहीं है, बढ़ाना नहीं है, बस जितने फंदे हैं सबको हमको इसी तरह से उल्टा उल्टा दोनों तरफ से बिनना है। राइट साइड में हमारी तीन लाइनिंग अब ऊपर आ जाएगी तो हमारे फंदे बंद हो जाएँगे। ये देखिए यहाँ पे ये हमारी छठवीं सिलाई है ये। तो ये देखिए राइट साइड में हमारी ये तीन लाइनिंग आ गई है और रॉन्ग साइड में देखिए इस तरीके से। अब हम सारे फंदे बंद कर देंगे, दो का एक दो का एक करते हुए हम सारे फंदे बंद कर देंगे। तो ये देखिए रॉन्ग साइड से फंदे बंद करेंगे, इस तरह से दो फंदे एक साथ लेंगे और एक साथ ऐसे बिन देंगे। फिर इसको इस पर लीजिए और दो का एक कर दीजिए। इसी तरीके से सारे फंदे बंद कर लेंगे।
ये देखिए, इस तरीके से दो का एक, दो का एक, ये वाला फंदा इस पर चढ़ाए, एक फंदा इस पर से लिए दो हो गया, इसको हम ऐसे कर देंगे। फिर ये वाला फंदा चढ़ा के ये ऐसे लेंगे और इस तरह से हम दो का एक करते जाएँगे तो देखिए ये हमारे फंदे बंद हो जाएँगे। तो सारे फंदे बंद कर लेते हैं। ये देखिए, दो दो फंदे एक साथ बिनते हुए ये सारे फंदे हमारे बंद हो जाएँगे इस तरीके से। और अब हम यहाँ पे ऊन कट कर लेंगे। बड़ा सा ऊन कट करिए जिससे कि आपको सिलने में भी आसानी रहे। तो इस तरह से गोला निकाल के हम ये खींच लीजिए और इसको हम थोड़ा बड़ा ही कट करेंगे जिससे कि हम आसानी से सिल सकें। और ये वाला जो है ऊन जिससे हमने फंदे डाले थे, ये देखिए इसको आप कट कर दीजिए और बाकी हम सिलाई में इसको दबा देंगे। अब इसकी हम सिलाई कर लेंगे। देखिए ये हमारा राइट साइड है, इसको अंदर कर दीजिए ऐसे और इसकी हम सिलाई कर लेंगे। यहाँ से ये पहले हम लंबाई में और ये नीचे का फिर इस तरीके से। बिल्कुल आसान है सिलना, तो इसको सिल लेते हैं। ये देखिए इधर से जो हमने फंदे उतारे हैं बस इनको ऐसे लेते हुए दोनों तरफ से इस तरीके से हम इसको सिल देंगे। तो ये देखिए ये जो फंदे हमने उतारे हैं ये और ये पूरा इस तरह से, ये देखिए इस तरह से ये लंबाई में और फिर नीचे का। आसान है, आपको जैसे इजी लगे आप वैसे सिल सकती हैं। ये देखिए इस तरह से हम इसको मिलाते हुए सिलते जाएँगे। ये देखिए इस तरह से ऐसे नीचे का भी दोनों तरफ का जो हमने फंदे डाले हैं इसको इससे लेते हुए सिलाई कर लेंगे। धागा बहुत टाइट मत खींचिएगा और ना ही लूज रखिएगा, बस नॉर्मल। ये देखिए इस तरीके से ये लास्ट हो गया। एक बार और इसको हम अच्छे से फंसा लेंगे नॉट लगा के, ये ऐसे। और इस धागे को पीछे की तरफ थोड़ा सा रिवर्स करके इस तरह से और इसको खींच के हम कट कर देंगे। हल्का सा खींच के कट कर दीजिए जिससे कि ये अंदर चला जाएगा। अब ये हमारा बूट देखिए तैयार है, सीधा कर लेते हैं।
ये देखिए, ये इसका सोल नीचे का इस तरह से दोनों पैर का हमारा सेम बनेगा, कोई अंतर नहीं है। अब इसकी हम डोरी जो बनाएँगे, देखिए डोरी बनाने के लिए कोई भी क्रोशिया हुक आप ले सकती हैं। मेरे पास देखिए ये टेन नंबर की क्रोशिया हुक है जिसे मैं बना रही हूँ। आप जो चाहें वो ले सकती हैं, जो भी आपके पास हो। तो सबसे पहले देखिए एक तरफ से ये, ये देखिए एक तरफ से इसको हम बनाना स्टार्ट करेंगे। कहीं से भी आप इसको बना सकती हैं, देखिए इस तरह से। तो सबसे पहले ये एक, दो और ये तीन हम चेन लेंगे। इसको यहाँ पे आप फंसा लीजिए ऐसे। आप ज्यादा भी ले सकती हैं, एक एक्स्ट्रा भी ऐसे कर सकती हैं, चार इसको यहाँ फंसा लीजिए, जैसा भी आपको इजी लगे। ये दोनों को एक संग ऐसे कर देंगे। अब यहाँ पे एक चेन ले लिया हमने इस तरह से, देखिए इसमें हम ये सिंगल क्रोशिया बनाते जाएँगे। ये देखिए एक, दो, एक बार हुआ, दो, तीन, चार, पांच, छ, ऐसे भी आप कर सकती हैं। या आपको अगर दिक्कत लगता है तो ये देखिए, ये स्टार्टिंग में आप सिर्फ चेन बनाइए। दोनों तरीका मैं बता देती हूँ। या तो आप एक तरफ से कंगूरा बना के लास्ट कर लीजिए, फिर दूसरी तरफ इसको इस जाली में पिरो के दूसरी तरफ का कंगूरा बना लीजिए, या आप सिर्फ चेन लीजिए। ये इस तरह से चेन, चेन हम बना लेंगे इस तरह से एक लंबी चेन बना लेंगे। ये देखिए ये मैंने एक लंबी चेन बना ली है इतनी बड़ी। और इसको मैं अगर आपको नाप के दिखाऊं तो देखिए यहाँ से अगर मैं ये रखती हूँ तो ये मेरी लगभग ये देखिए थर्टीन इंच लगभग ये ये देखिए, ये थर्टीन इंच लगभग मेरी चेन है ऐसे। और अब यहाँ पे इसको मैं यहाँ से, अब देखिए एक, दो और ये तीन मैं चेन ले रही हूँ और इसके बाद मैं इसमें इस तरीके से ये ये देखिए आपके ऊपर है, आप पूरा राउंड बनाइए, दो तीन बस ये क्रोशिया बना के छोड़ दीजिए या हाफ सर्कल बना लीजिए। इस तरीके से हम इसमें कंगूरा बना लेंगे तो हमारा ये ये देखिए ऐसे हम इसको, ये है जो, ये देखिए छः सात जितना भी आपको बनाना है ये हम डबल क्रोशिया इसमें बना लेंगे। इस तरीके से ये हो गया ये, और अब यहाँ पे इसको मैं ऐसे करके बंद कर दूंगी। तो ये मेरा एक तरफ का कंगूरा बन गया। इस तरह से इसको बंद कर लेंगे। ये कट कर दीजिए और जो भी हमारा एक्स्ट्रा ये जो ऊन है इसको हम ऐसे क्रोशिया से यहाँ पे इसके बीच में जो हमने डबल क्रोशिया ये बनाया है ये इस तरह से करके इसके बीच में से निकाल लेंगे और ये धागा हमारा फंस जाएगा। ये देखिए इस तरह से अंदर चला गया। अब ये इसको हम पिरो लेंगे इसमें। देखिए ये जो सेंटर है दोनों तरफ होल है, इस तरह से हम इसमें कर लेंगे, क्रोशिया से डाल लेते हैं इसके अंदर और फिर इसी तरीके से हम दूसरी तरफ का भी कंगूरा बना लेंगे। तो ऐसे देखिए पूरा कर लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसमें डाल लिया। अगर आपका कोई एक कंगूरा ये जाली डालने में ये डोरी कम पड़ती है तो आप यहाँ सेंटर में से बीच में से जहाँ हमने सिलाई की है वहां से भी एक बार आप निकाल लीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमारा ये डोरी फ्रंट पे आ जाएगा। अब दूसरी साइड भी आप इसी तरीके से इसका कंगूरा बना सकती हैं। ये जो हमारा फर्स्ट चेन है यहाँ पे इस तरह से ये हम एक बार धागे को अपने फंसा लेते हैं क्रोशिया से। ये देखिए ऐसे दूर से पकड़िए और इस तरीके से फंसा लिया, एक चेन के लेके फिर ये दूसरा चेन लेके अब इसी जगह पे इसे जो नीचे का धागा है उसको फंसाते हुए हम अपना ये दूसरी तरफ का भी कंगूरा बना लेंगे।
जितना भी आपको बनाना है देखिए, धागे को हम ऐसे फंसा भी लेंगे साथ के साथ। ये देख, यहाँ पे ऐसे एक बार हमने धागा ले ही लिया है तो इसको इस तरह से करके जब हम बनाएँगे तो हमारा ये धागा बीच में ही फंस जाएगा। तो ये देखिए ऐसे एक बार और ऐसे ही आप करिए इसमें तो ये देखिए एक बार और हमारा ये धागा इसी में फंसता चला जाएगा। तो अलग से आपको इसको सिलना नहीं पड़ेगा, सुई से भी नहीं फंसाना पड़ेगा। बस लास्ट हम अपना ये जो बो बनाएँगे इसको हम, ये जो कंगूरा है ये इसको जैसे हमने क्रोशिया से फंसाया था इसी तरीके से यहाँ पे आप लास्ट कर दीजिए ऐसे, और इसको हम कट कर लेंगे। इस तरह से टाइट खींच लीजिए और इसको भी कट कर दीजिए और पीछे की तरफ हम इसको भी फंसा देंगे। ये देखिए ये हो गया, इसको फंसा दीजिए तो हमारा ये डोरी तैयार हो जाएगा। या आप चाहें तो बहुत लोग इसको इसका ऐठन बना के भी इसका बनाती हैं, धागे को लपेट के डबल करके, तो वैसी भी डोरी आप बना सकती हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी ये डोरी है। देखिए ये है दोनों पैर का बिल्कुल एक जैसा बनेगा। ये डोरी जो हमने बनाई है दोनों एक जैसी बनेगी। अगर आपको लगता है कि आपका धागा ये निकल रहा है तो आप इसको क्रोशिया से ऐसे ही पीछे की तरफ फंसा सकती हैं। तो दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये जूती आपको जरूर पसंद आएगी। अगर मेरी ये जूती आपको पसंद आती है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग, तब तक के लिए बाय।